Welcome to only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। ज्योग्राफी के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा दूसरा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम October महीने के ज्योग्राफी के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो कि dam rehabilitation and improvement project के बारे में है। हाल ही में cabinet committee of on economic affairs ने, जिसके चेयरपर्सन हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, उन्हें, उन्होंने अभी अप्रूव कर दिया है ड्रिप। इसे देखिए ब्रीफ में ड्रिप प्रोजेक्ट का आप कह सकते हैं या सिंपली ड्रिप कहिए। ड्रिप के फेज टू और फेज थ्री के लिए अप्रूवल दे दिया गया है। ड्रिप का फुल फॉर्म यही है, dam rehabilitation and improvement project. इसका उद्देश्य यह है कि जो भी डैम्स India में राइट now functional हैं, उनके ऑपरेशनल परफॉर्मेंस को बेहतर किया जाए, उनकी सुरक्षा पर ध्यान दिया जाए, इंस्टीट्यूशनल स्ट्रेंथनिंग करी जाए, ताकि डैम से जो वेरियस रेवेन्यूज वगैरह जनरेट होते हैं वो थोड़ा और बेहतर हो जाए। फंडिंग की बात करें कि आखिर जो ड्रिप प्रोजेक्ट है इसमें पैसे कहां से आ रहे हैं, तो पैसे देखिए ये एक्सटर्नली एडेड प्रोजेक्ट है, मतलब पैसा बाहर से आ रहा है। बाहर से कहां से आ रहा है? कोई इंडिविजुअल हमें नहीं दे रहा, रेदर वर्ल्ड बैंक और AIIB, Asian infrastructure investment bank, हमें इस प्रोजेक्ट के लिए फंड कर रहे हैं। इस प्रोजेक्ट का जो ड्यूरेशन है वो 10 साल का है, 2021 से लेकर 31 के बीच में। कंपोनेंट तो यही है कि डैम और उनसे जो, जो भी एसोसिएटेड इंफ्रा है उसके रिहेबिलिटेशन और इंप्रूवमेंट के लिए काम किया जाए, डैम की सेफ्टी को इंश्योर किया जाए, जो भी और तरीके हो सकते हैं रेवेन्यू जनरेट करने के उनको एक्सप्लोर किया जाए और प्रोजेक्ट्स को बेहतर तरीके से मैनेज किया जाए।
अगला टॉपिक इसी से हमारे पास जो आ रहा है आज के लिए वो है डेमचौक सेक्टर। डेमचौक सेक्टर क्यों न्यूज में है? क्योंकि इंडियन आर्मी ने एक चाइनीज सोल्जर को डेमचौक सेक्टर में पकड़ा है जो कि ईस्टर्न लद्दाख का हिस्सा है। डेमचौक सेक्टर कहाँ का हिस्सा है? ईस्टर्न लद्दाख का। हमें लोकेशन वाइज पता होना चाहिए क्योंकि काफी टाइम से यहाँ विवाद चल रहा है इन दो देशों के बीच में। डेमचौक सेक्टर वो रीजन है जहाँ की जो कि चार्डिंग नाला है वो और जो इंडस वो जहाँ मिलते हैं वहां पर ये डेमचौक विलेज है। ठीक, India चाइना दोनों इस रीजन को क्लेम करते हैं। आपको पता ही है जो डिबेट है वहां के आसपास की, जो कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है दोनों दो देशों के बीच में, वो चार्डिंग नाला के बराबरी पर ही लगा हुआ है। और यहाँ पर दोनों देशों का क्लेम है कि हमारा एरिया या उनका एरिया, जहाँ पर अभी ऑब्वियसली India का एरिया है वो। तो यहाँ पर दो लोग, एक, एक चाइनीज सोल्जर को India ने कॉम्प्रिहेंड किया, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये। अब कहाँ पर डेमचौक है देख लीजिए, क्योंकि चुमार सेक्टर भी है जहाँ पे काफ़ी न्यूज़ आ रही थी, जहाँ समस्याएं रही हैं चाइना के साथ। तो ये रहा डेमचौक सेंटर, ये रहा चुमार सेंटर। क्यों इंपॉर्टेंट है? अगर आपसे पूछे कोई भी क्वेश्चन कोई आ जाए that Demchok sector is situated at north of Chumar, south of Srinagar, north of Leh, west of car-, Kargil. तो जो बड़े शहर हैं, जो बड़े इलाके हैं, आपको उसके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि डेमचौक सेक्टर जैसा एक क्वेश्चन हाल ही में पूछा गया था इस साल एग्जाम में, वो था Siachen glacier is situated To the east of Aksai Chin, east of Leh, north of Gilgit, north of Nubra valley. तो बताइए क्या आंसर है इसका। आपको बहुत इजी क्वेश्चन है ये, काफ़ी इजी था ये, और इसका आंसर होगा नॉर्थ ऑफ नुब्रा वैली। आप इसको एनालाइज करके इसको पढ़ के देखिए, मैप खोलिए, ये आपका होमवर्क हो गया, आप इसको चेक करिए। हमने नक्शा ऊपर दिया ही है आपको, आप उस पर भी देख सकते हैं कहाँ ये लो-, लोकेशन है। पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं कि लोकेशन वाइज प्रिपरेशन हम करें।
जो अगला आर्टिकल है वो फेनी ब्रिज के बारे में है। Union road transport minister Nitin Gadkari ji ने अभी अनाउंस किया है कि 1.8 किलोमीटर लॉन्ग जो फेनी ब्रिज बन रहा है, जो कि India के सबरूम को बांग्लादेश के रामगढ़ से जोड़ेगा, वो इस साल के दिसंबर में कंप्लीट हो जाएगा। देखिए ये है साबरूम जो कि India में है, मैप में जहां मैं लोकेट कर रहा हूं, यहां पर फेनी रिवर फ्लो करती है और यहां पर नीचे है रामगढ़। तो यहां पर एक ब्रिज बनाया जा रहा है, ये ब्रिज सबरूम को रामगढ़ से जोड़ देगा, यानी कि India को बांग्लादेश से जोड़ देगा। फेनी रिवर के ऊपर ये जो सेतु बन रहा है या जो ब्रिज बन रहा है उसे मैत्री सेतु भी कहा जाता है। ये ब्रिज India के त्रिपुरा को बांग्लादेश के चिटगांव पोर्ट से जोड़ता है। यहां से देखिए चिटगांव पोर्ट तक आया जा सकता है, जिससे India को एक अल्टरनेट रूट मिल जाएगा। टाइमलाइन की बात करें तो 2015 में इसे शुरू किया गया था। उस समय हमारे honourable prime minister Narendra Modi ji और बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना ने इसे इनॉग्रेट किया था। इस ब्रिज को national highway infrastructure development corporation limited के द्वारा बनाया जा रहा है। फेनी रिवर के बाद, बारे में बात करें तो ये साउथ त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट में ओरिजिनेट होती है। साबरूम टाउन से होते हुए ये बांग्लादेश में एंटर करती है और फिर बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। ये India बांग्लादेश का बॉर्डर भी बनाती है कुछ जगहों पर।
अगला आर्टिकल हमारा impact based cyclone warning system से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में आईएमडी मतलब कि इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने एक impact based cyclone warning system को बनाया है, लॉन्च किया है। मेन एम इसका वही होगा जैसा कि हम सब जानते हैं, चूंकि वार्निंग सिस्टम है तो ये वार्न कर देगा और इससे जितनी भी हानि पहुंचनी है या फिर इकोनॉमिक लॉस या इकोनॉमिक डैमेज होना है उसको हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं। प्रॉपर्टी लॉस हो जाता है बहुत लोग का, तो इसमें कुछ करेंगे नहीं, हम सिंपली ऐसा देखेंगे कि ऐसे स्पेसिफिक वार्निंग्स रिलीज़ करेंगे अगर हमें पता चल गया कि कुछ एक विंड की स्पीड है जो कि बहुत तेज़ी से आ रही है, इस टाइम पर इसका इफेक्ट जहाँ जहाँ भी होगा और उनके जो जो इंफ्रास्ट्रक्चर वीक हैं उन सभी जगहों पर हम लोग पहले से ही उनको सतर्क कर देंगे, लोकल पॉपुलेशन को बता देंगे, उनके सेटलमेंट को डिस्प्लेस करने की बात कर सकते हैं, जो लैंड यूज़ है उसको हम चेंज कर सकते हैं। तो हम शुरुआत से ही प्रिपेयर्डनेस लेवल दिखा सकते हैं अपने अच्छे लेवल पर और इससे जो हमारा इकोनॉमिक डैमेज है वो काफ़ी कम हो सकता है। इन डिज़ास्टर मैनेजमेंट एजेंसीज़ के द्वारा ये जियोलॉजिकल या कार्टोग्राफिक या हाइड्रोलॉजिकल डेटा को खूब बढ़िया तरीके से यूज़ करेंगे और इसी से इस साइक्लोन वार्निंग सिस्टम का इम्पैक्ट कितना कम हो सके इसके ऊपर एफर्ट कर रहे हैं। यूजुअली जैसा मैंने बताया आपको, इसमें अगर 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक का कोई भी विंड है तो तुरंत के तुरंत वार्निंग जारी हो जाएगी कि भाई ये ये इंफ्रास्ट्रक्चर क्षतिग्रस्त हो सकते हैं, इनको बचा लो आप।
बात करते हैं आईएमडी की, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की। तो यहाँ पर 1875 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसकी मेन एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस। इसका बेसिक एम यही है कि हम लोग जितने भी मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेशंस होते हैं वो इसके लिए यही रिस्पॉन्सिबल है। वेदर फोरकास्टिंग देखते हैं ना कि आज में दिल्ली का तापमान ये रहेगा या दो दिन बाद ये रहेगा। सिस्मोलॉजी मतलब कि जो भी अर्थक्वेक के डेटा होते हैं उनकी पढ़ाई होती है, वो भी रिसर्च वगैरह सब आईएमडी ही कंडक्ट करती है।
जो अगला आर्टिकल है वो इंडस सचर जोन के बारे में है। Wadia institute of Himalayan geology के अभी जो साइंटिस्ट हैं, देहरादून में सेटअप है ये, इन्होंने ये पाया कि इंडस सुचर जोन जो कि हिमालयाज के एम्बिट में आता है, पहले ऐसा माना जाता था कि वो लॉक्ड है, लेकिन अभी उसे टेक्टोनिकली एक्टिव पाया गया। अब ये बात हो सकता है आपको समझ में ना आई हो, चलिए मैं बता देता हूं। जब दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं तो उनके बीच में एक जो ज्वाइंट वाला एरिया होता है उसे ही सुचर जोन कहा जाता है। जैसे जो इंडियन प्लेट है वो यूरेशियन प्लेट से जहां टकराई है, उनका जो ज्वाइंट वाला एरिया है उसे ही सुचर जोन कहा जाता है। अभी तक मान्यता ये थी कि जो इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से जुड़ी हुई है वो बिल्कुल लॉक्ड हो गई है। लॉक हो जाने की वजह से इन दोनों के प्लेट्स के बीच के रीजन में कोई एक्टिविटी नहीं होती, भूकंप वगैरह नहीं आते हैं, ज्वालामुखी भी नहीं पाए जाते हैं। लेकिन अभी ऐसा देखा गया, कुछ ऐसे सिम्टम्स या एविडेंसेस हमें मिले हैं जिससे हमें ऐसा लगा कि शायद ये टेक्टोनिकली एक्टिव है। ये जो सुचर जोन है ये लद्दाख रीजन में देखा गया है, जहां पर इंडियन और एशियन प्लेट कह लीजिए, यूरेशियन प्लेट कह लीजिए, जुड़ती हैं। जो जियोलॉजिकल फीचर हमें वहां पर मिले हैं वो हमें इस बात की ओर इशारा करते हैं कि ये जो रीजन है जो पहले लॉक्ड माना जा रहा था, इनएक्टिव माना जा रहा था, वो एक्चुअली में एक्टिव है। जो सेडिमेंट्री बेड्स हमें मिली हैं वो झुकी हुई मिली हैं, और जो थ्रस्ट है वहां का वो ब्रोकन है, मतलब टूटा हुआ है। इससे ऐसा लगता है कि कुछ एक्टिविटी हुई है तभी तो टूटा है, या फिर तभी तो ये जो प्लेट्स हैं ये हमें टिल्टेड मिल रही हैं। जो रिवर्स हैं उनके टेरेसेस भी अपलिफ्ट मिले हैं, मतलब ऐसा लगता है कि कोई इंटरनल एक्टिविटी हुई है। और जो बेडरॉक्स हैं वो भी काफी ब्रिटल डिफॉर्मेशन के मिले हैं। ब्रिटल का मतलब होता है कुछ ऐसा जो बहुत नाजुक हो, जो फ्लेक्सिबल ना हो, जैसे कि बिस्किट। बिस्किट ब्रिटल होती है, आप जरा सा जोर लगाते हैं वो टूट जाती है, फ्लेक्सिबल नहीं होती। तो वहां पर जो बेडरॉक्स है वो हमें ब्रिटल मिले हैं और काफी डेप्थ तक हमें वो ऐसा जो डिफॉर्मेशन है वो मिलता है। इन सभी चीजों से ऐसा हमें लगता है कि ये जो जोन है ये एक्टिव है, इनएक्टिव तो नहीं है जैसा अभी तक मान्यता थी। सचर जोन को यहां पर डिफाइन किया गया है, ये बात हम पहले ही देख चुके हैं।
अगला आर्टिकल हमारा कालेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल मतलब कि एनजीटी ने कालेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए जो ministry of environment forest and climate change ने एनवायरमेंटल क्लियरेंस दे दी थी, इस पे इन्होंने ये कहा है कि इन्होंने लॉ वायलेट किया है। लॉ कैसे वायलेट किया है? एनजीटी का कहना है कि ये जो कालेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट है इसका कुछ एक हिस्सा ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका था, उसके बाद मिनिस्ट्री ने एक्स पोस्ट फैक्टो में जाके ये इन्वायरमेंटल क्लियरेंस ग्रांट किया था। मतलब कि हिस्सा होने के बाद रेट्रोएक्टिवली उन्होंने इसको परमिट दी, क्लियरेंस दिया। इसीलिए नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने बोला कि भाई मिनिस्ट्री ने इस बार लॉ को वायलेट किया है। फिलहाल हम बात करते हैं कालेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट के ऊपर। तो एक प्रकार का मल्टीपर्पज इरिगेशन प्रोजेक्ट है। तेलंगाना के अंदर गोदावरी रिवर है, उसके ऊपर का ये प्रोजेक्ट है Kaleshwaram lift irrigation project. Actual में 2007 में government of Andhra Pradesh, undivided Andhra Pradesh, जब तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में डिवीजन नहीं हुआ था, उस टाइम पर एक ओरिजिनल इरिगेशन स्कीम चल रही थी जिसका नाम था Pranahita Chevella lift irrigation scheme. इसी का एक छोटा हिस्सा है, एक ऑफशूट है कालेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट। यहाँ पर इसका मेन टारगेट क्या है कि जो भी तेलंगाना रीजन है वहाँ पर हम लोग फ्लड वाटर्स को डाइवर्ट करेंगे, जिससे कि हम लोग तेलंगाना को ड्रॉट प्रूफ बना सकें। अब इसके अंदर होगा क्या कि गोदावरी नदी में जितना भी पानी आता है ऐसे फ्लड लाइक सिचुएशन में, ऐसे फ्लड वाटर को टैप किया जाएगा, रिवर्स पंप करके ऊपर के किसी लेवल पर high level of water level को वहाँ पर जाके स्टोरेज करेंगे हम, और उस स्टोरेज को हम लोग यूज़ करेंगे जिससे कि इंडस्ट्रियल पर्पस का भी फुलफिलमेंट हो सके। अगर हम लोग को ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई करना है हैदराबाद रीजन में, सिकंदराबाद रीजन में, उसको भी हम सफिशिएंटली फुलफिल कर सकें। इसके लिए हम लोग खूब सारे स्टोरेज टैंक बनाएं और पाइपलाइंस के नेटवर्क के थ्रू इन सभी स्टोरेज टैंक को कनेक्ट कर दें और वहां तक पहुंचाएं जहां पर इनकी ज़रूरत है। ये ही पूरा प्रोजेक्ट है कालेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट। ये प्रोजेक्ट प्राणहिता रिवर जो है, गोदावरी रिवर का ही एक ट्रिब्यूटरी है प्राणहिता रिवर, और गोदावरी रिवर का जो कॉन्फ्लुएंस है बिल्कुल यहीं पर से ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है। गोदावरी रिवर के बारे में थोड़ा सी इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हैं। देखो, गोदावरी India का सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर है, या फिर यूं कहें साउथ India का सबसे लंबा नदी है, इसीलिए इसको दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। इसका जो ओरिजिन है वो त्र्यंबकेश्वर महाराष्ट्र से निकलता है। ओवरऑल 1465 किलोमीटर रेंज इसका पूरा, मतलब इतना लंबा नदी बहता है। कौन कौन से स्टेट को ड्रेन करता है ये? ये महाराष्ट्र से तो निकलता ही है, इसके बाद तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, ये पांच स्टेट्स हैं जहां पर गोदावरी रिवर की ट्रिब्यूटरीज या फिर आप उनका रिवर बेसिन देख सकते हैं।
और फिर फाइनली बे ऑफ बंगाल में अपने पूरे रिवर वाटर को ड्रेन करती है, इम्प्टी करती है। इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी में इंपॉर्टेंट वाला है बैनगंगा, कड़वा, शिवाना, पूर्ण, कदम, प्राणहिता, इंद्रावती, तलीपेरू, सबरी और धारना। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में नसरदी, प्रवारा, सिंधपणा, मंजीरा, मनायर और किनेरसानी। इसमें से हो सकता है मैंने किसी रिवर का नाम गलत लिया हो, वहाँ के जो भी लोकल लोग हैं, वहाँ के जो भी एस्पिरेंट्स हैं, वो प्लीज़ मुझे करेक्ट करिएगा कमेंट सेक्शन में कि इसको ये बोलते हैं। फिलहाल आपको ये कमेंट करना हो ना करना हो वो कोई मैटर नहीं करता, फिलहाल आपको इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर से देना है। 2016 में ऐसे ही क्वेश्चंस बनते हैं, ऐसे ही जैसे ये कालेश्वरम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट है, इसी तरीके से उन्होंने पूछा कि 2016 में हाल फिलहाल में किस रिवर का लिंकिंग या फिर कौन से रिवर की लिंकिंग की बात चल रही है, तो इसका आंसर आपको देना है। 2016 के हिसाब से एक बार थोड़ा सा न्यूज़ में आप देखिएगा, गूगल सर्च करिए, अगर आपको पता है तो डायरेक्टली आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। अगला आर्टिकल हमारा खारदुंगला पास से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में इंडियन एयरफोर्स ने eighty eighth anniversary Indian air force का सेलिब्रेट किया 8 अक्टूबर को, और इसी के कमेमोरेशन के लिए एक इवेंट कंडक्ट किया गया जिसमें इंडियन एयरफोर्स ने एक नया रिकॉर्ड बनाया कि हम लोग खारदुंगला पास के ऊपर सबसे ऊंचाई से स्काई डाइव करेंगे। यहाँ पर जो खारदुंगला पास के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, ये नुब्रा और श्योक वैली है। यहाँ पर नुब्रा और श्योक वैली का गेटवे है। ये जो खारदुंगला है ना, वो ये रहा, ये एक प्रकार का पास है जिससे हम लोग इन जगहों पर भी जा सकते हैं। लद्दाख यूनियन टेरिटरी के अंदर में आता है। ये हाईएस्ट मोटरेबल पास है पूरे विश्व का, मतलब कि इससे ऊंचाई पर कोई भी गाड़ी वाला या फिर जहाँ पर मोटरेबल पास बन सके, पास, रोड नहीं पास, मतलब दो माउंटेन के बीच का जो पास होता है वो सबसे हाईएस्ट है। ये कितना हाई हो सकता है? लगभग लगभग साढ़े पाँच kilometre normal sea surface level के ऊंचाई पर है ये। जो टूरिस्ट होते हैं उनको इनर लाइन परमिट अपने साथ कैरी करना पड़ता है अगर उनको खारदुंगला पास से गुजरना है तो। जो भी खारदुंगला पास के रोड्स हैं उनको बनाने का काम border roads organisation B R O bro करती है। अब ये हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस इसका ये आता है कि यहीं से मेजर कारवां रूट जाता था काशगार रीजन तक। काशगार ऊपर सेंट्रल एशिया में आता है। लेह से काशगार तक जब भी लोग जाते थे कारवां में इकट्ठे होकर जत्थे बना के, तो ये एक इंपॉर्टेंट रीजन बनता था खारदुंगला पास। ये अक्साई चीन के वेस्टर्न साइड में है, मतलब कि अक्साई चीन इधर है और इसके एक इधर साइड में खारदुंगला पास है, यहीं नुब्रा और श्योक वैली के यहाँ पर आप समझ सकते हैं। अगला आर्टिकल हमारा किर्गिस्तान में एक स्ट्रीट प्रोटेस्ट से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में यहाँ पर एक पार्लियामेंट्री इलेक्शन कंडक्ट किया गया था, लेकिन ऑपोजिशन पार्टी ने ये आरोप लगाया है कि इसमें धांधलेबाजी बहुत ज़्यादा हुई है।
किर्गिस्तान का एक मैप ओरिएंटेशन में हम बात करते हैं। सेंट्रल एशिया का एकमात्र डेमोक्रेटिक कंट्री है ये। सेंट्रल एशिया के अंदर कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान इतने आते हैं। अब यहाँ पर जो सेंट्रल एशिया का केवल डेमोक्रेसी है किर्गिस्तान, इसका बॉर्डर लगता है चाइना के साथ में। ये आप अपने आप में तो लैंडलॉक कंट्री है, इसका कैपिटल है बिश्केक। इसके अलावा यहाँ पर चाइना के द्वारा बहुत सारे रोड एंड रेल नेटवर्क्स बनाए गए हैं। ये किर्गिस्तान से होते हुए उज्बेकिस्तान तक जाता है। साथ ही साथ किर्गिस्तान के अंदर रशिया के द्वारा collective security treaty organisation C S T O host करने की बात की गई है और साथ ही साथ ये रशियन एयरबेस को भी होस्ट करता है। यहाँ पर एक बात का और ध्यान देना है कि कैस्पियन सी से केवल और केवल दो कंट्री ही बॉर्डर बनाती हैं सेंट्रल एशिया की, एक कजाकिस्तान है और दूसरा तुर्कमेनिस्तान है। साथ ही साथ यहाँ पर आप इस कंट्री के ऊपर थोड़ा सा गौर करिए, उज्बेकिस्तान जो है ये अपने आप में डबली लैंडलॉक्ड कंट्री है। डबली लैंडलॉक्ड कंट्री का मतलब ये होता है कि ये कंट्री अपने आप में तो लैंडलॉक्ड है ही है, साथ ही साथ जो इनके नेबरिंग स्टेट्स हैं वो अपने आप में भी लैंडलॉक्ड हैं। लैंडलॉक्ड में अब आप ये बोल सकते हैं कजाकिस्तान में तो ये कैस्पियन सी लग रहा है, ये लैंडलॉक्ड कैसे हो गया? ऐसा नहीं है, मतलब ओपन सी के साथ कनेक्शन होना चाहिए कि आप अगर यहाँ पर निकले तो आप पूरे विश्व में कहीं पर भी जा सकते हो। वो लैंडलॉक्ड ना होने का बात करते हैं। जैसे कि चाइना है, चाइना चूंकि उज्बेकिस्तान का बॉर्डर चाइना से नहीं लगता है, इसीलिए चाइना का इधर वाला रीजन जो है ईस्टर्न पोर्शन वो तो हमारे साउथ चाइना सी और इन सबसे लगता है जो कि ओपन सी है, तो इसलिए वो नहीं। साथ ही साथ यहाँ पर आप ये देखिएगा कि किर्गिस्तान ऐसा नहीं है या फिर इसमें से कोई भी कंट्री ऐसा नहीं है। अरेंजमेंट्स में आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं कि एक बड़ी सी कंट्री है जिसका नाम है कजाकिस्तान, इसके नीचे दो छोटी छोटी कंट्री आती हैं, ठीक। एक कंट्री है जिसका नाम है यू उज्बेकिस्तान और दूसरे का नाम है के। यहाँ पर आप एक चीज़ का और ध्यान देखेंगे कि यहाँ पर जो यू है इसी के नीचे ही आएगा यू वाला जिसका नाम है तुर्कमेनिस्तान। तुर्क में जो यू वर्ड यूज़ हुआ है यहाँ पर उज्बेकिस्तान के ठीक नीचे आता है, और जो एक बचा हमारा आखिरी में तजाकिस्तान, वो तजिकिस्तान किर्गिस्तान के नीचे है, ठीक है। तो किर्गिस्तान में भी वाई साउंड का प्रोनाउंस, ई का प्रोनाउंसिएशन होता है और ताजिकिस्तान में भी ई साउंड का प्रोनाउंसिएशन होता है। तो यहाँ पर ऊ वाले एक साथ हैं, ई वाले एक साथ हैं, मतलब एक नॉर्मल आपको बताया है। इसके अलावा बहुत सारे मेथड्स हैं, आप उनको याद कर सकते हो। अगला आर्टिकल हमारा लीबिया से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में लीबिया के अंदर कुछ राइवलरी पार्टीज थी, उन्होंने अब एक संधि कर ली है। इन्होंने बताया कि भाई हम सीज फायर साइन करते हैं और plus five plus five Libyan joint military commission एक कंडक्ट करेंगे। इस कमीशन के अंदर कुछ बातचीत करेंगे जिनेवा के अंदर में। फिलहाल ये तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लीबिया की लोकेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। लीबिया एक नॉर्थ अफ्रीका का देश है जिसको ऑफिशियली स्टेट ऑफ लीबिया बुलाते हैं और इस पूरे रीजन को ना मगरेब रीजन बोलते हैं, नॉर्थ अफ्रीका का मगरेब रीजन। इसको ऊपर देखा जाए ना तो ये मेडिटेरेनियन सी है, इसके बिल्कुल ऊपर नॉर्थ में। ईस्ट में इजिप्ट है, इसके साउथ ईस्ट में सूडान है, साउथ में चाड है। अगर हम साउथ वेस्ट की बात करें तो नाइगर देश है, इधर बिल्कुल वेस्ट में अल्जीरिया है और नॉर्थ वेस्ट में ट्यूनीशिया है। यहाँ पर जो दो फेमस शहर हैं, जैसे कि ये त्रिपोली है, खोम्स है, ये सब ऊपर के ही रीजन में पाए जाते हैं। अफ्रीका का चौथा सबसे बड़ा देश है और ओवरऑल पूरे वर्ल्ड का सिक्सटीन्थ लार्जेस्ट स्टेट है, कंट्री है। ये ऑयल रिजर्व के लिए भी खूब जाना जाता है। दसवां सबसे बड़ा प्रूवन ऑयल रिजर्व इसी देश में है। अगला आर्टिकल मेडिटेरेनियन सी से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में मेडिटेरेनियन सी के अंदर में टर्की ने नेचुरल गैस का एक्सप्लोरेशन स्टार्ट किया था और यूरोपियन यूनियन का जो भी रिस्पॉन्स रहा है उसको ग्रीस और सिप्रस ने बोला है कि भाई आप थोड़ा और टफ रहो इस चीज़ को लेके। यहाँ पर हमारा इंपॉर्टेंट मुद्दा है मेडिटेरेनियन सी को थोड़ा ध्यान से देखना। Mediterranean Sea usually Atlantic Ocean के साथ कनेक्ट होता है। इसके ऊपरी हिस्से की बात करें, मतलब कि इस मैप में आप देखना, इसके ऊपरी हिस्से में साउथ यूरोपियन कंट्रीज़ हैं और निचले हिस्से पर नॉर्थ अफ्रीकन स्टेट्स हैं। यहाँ पर इसके ईस्टर्न साइड की बात करें तो एक वर्ड है जिसको बोलते हैं लेवांट। ईस्ट में इसके लेवांट है। लेवांट क्या होता है? लेवांट एक ऐसा हिस्टोरिकल ज्योग्राफिकल टर्म है जिसमें कुछ ये जो येलो कलर का आप रीजन देख रहे हैं ये आते हैं, ठीक है। तो ईस्टर्न साइड में ये सारे हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देना है, सिप्रस कहाँ पर है? ये रहा सिप्रस। और ग्रीस कहाँ है? ये रहा ग्रीस। कुछ और चीज़ों को यहाँ पर ध्यान में रख लेते हैं, जैसे कि ये है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, यहाँ पर इन दोनों के बीच में ये जो स्ट्रेट है। लिबिया के ऊपर आता है gulf of Sidra, Sidra S I D R A, gulf of Sidra. यहाँ पर आयोनियन सी है, यहाँ पर टायरेनियन सी है। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ और भी बातें याद रखने की है, जैसे कि ये है सी ऑफ मरमरा, ये छोटा सा सी जो ब्लैक सी को मेडिटेरेनियन सी से कनेक्ट करता है। यहाँ पर अब आपको थोड़ा सा कमेंट सेक्शन में बताना है, यहाँ पर एक स्ट्रेट है, इसका नाम क्या है? ये वाला, ठीक है। चलिए ये तो आपका होमवर्क हो गया, और साथ ही साथ एक और होमवर्क मैं आपको देता हूँ। ये क्वेश्चन यूपीएससी 2014 का है। इसमें सिंपल सा ये पूछा गया था टर्की लोकेटेड किन किन के बीच में है, तो आप इसका आंसर भी बहुत अच्छे तरीके से निकाल के नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगला आर्टिकल हमारा माउंट किलिमंजारो से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में माउंट किलिमंजारो के स्लोप्स में एक बड़ा फायर ब्रोकआउट हुआ था और ये पूरा बहते हुए नीचे आया। किलिमंजारो अफ्रीका का सबसे हाईएस्ट पीक है और यहाँ पर आप देख सकते हो इस रीजन में तंजानिया देश है अफ्रीका के अंदर, वहाँ पर है। तंजानिया का बॉर्डर लेक विक्टोरिया से भी लगता है। लेक विक्टोरिया को सराउंड करते हैं तीन कंट्री, जिसको आप लोग टुक से याद कर सकते हो या कुट, जो आपको मजा आए। अब इसमें क्या है, यू से युगांडा, के से केनिया और टी से तंजानिया। ये जो तीनों देश हैं वो लेक विक्टोरिया को घेरते हैं और तंजानिया के अंदर ही मिलता है माउंट किलिमंजारो।
माउंट किलिमंजारो अफ्रीका का टॉलेस्ट माउंटेन तो है ही, जिसका हाइट अप्रॉक्सीमेटली 6000 मीटर है या फिर 5895 टू बी एग्जैक्ट। यहाँ पर एक और स्पेशलिटी है इसकी। स्पेशलिटी ये है कि ये विश्व का सबसे ऊंचा फ्री स्टैंडिंग माउंटेन है। फॉर एग्जाम्पल हम माउंट एवरेस्ट को जानते हैं कि ये भाई सबसे ऊंचा पर्वत है, सबसे ऊंचा पर्वत है तो, लेकिन ये पूरा रेंज में आता है। ग्रेटर हिमालयास का पूरा जो रेंज ज्योग्राफी में आप पढ़ते होगे उसमें से एक है हिमालयास, ठीक। ये फ्री स्टैंडिंग माउंटेन का मतलब होता है कि ये इकलौता ही पर्वत है, आगे पीछे कोई नहीं है, तो इसीलिए ये सबसे largest free standing mountain rise है पूरे विश्व के अंदर। साथ ही साथ आप ये भी समझो कि ये एक प्रकार का स्ट्रेटो वॉल्केनो है। स्ट्रेटो वॉल्केनो को ही कंपोजिट वॉल्केनो बोलते हैं। इसका मतलब ये होता है कि ये लेयर्स में बनते हैं। मान लो लावा फ्लो करता है, एक लेयर बना दिया, सूख गया, उसके ऊपर दूसरा बन गया, उसके ऊपर तीसरा, चौथा, ऐसे करते करते इनकी हाइट बहुत बढ़ जाती है। इनको बोलते हैं कंपोजिट वॉल्केनो। और जब हाइट ऊपर बढ़ गई तो इसीलिए ऊपर ही तौर पर स्नो कैपिंग भी आ जाती है। लेकिन साइंटिस्ट तो ये बोल रहे हैं कि भाई आगे आने वाले 20 सालों के अंदर अंदर इसका जो स्नो कैप है ना वो हट जाएगा, खो जाएगा। तो ये चिंताजनक बात है। ग्लोबल वार्मिंग का ये इफेक्ट साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे। अगला आर्टिकल हमारा न्यू कैलेडोनिया से रिलेटेड है। न्यू कैलेडोनिया फ्रेंच की एक्सटेंडेड टेरिटरी है। यहाँ पर एक रेफरेंडम हुआ था और रेफरेंडम में ये बोलते हैं कि भाई हम फ्रांस से इंडिपेंडेंट नहीं चाहते हैं, ठीक है, इनको कहे हम फ्रांस के साथ ही रहेंगे, मतलब ये है। तो ये हमेशा न्यूज़ में रहता है, मैच द फॉलोइंग में आता है। ये न्यू कैलेडोनिया पूछ लिया कौन से स्टेट से रिलेटेड है, तो फ्रांस से रिलेटेड है। बात करते हैं कि न्यू कैलेडोनिया एक्चुअल में है कहाँ पर। आप सबसे पहले ये समझो कि ये रहा हमारा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया से आप इतनी दूर जब आप आते हो तो यहाँ पर आपको मिलेनेशिया दिखता है। मिलेनेशिया का एक छोटा सा पार्ट है न्यू कैलेडोनिया, ठीक है। यहाँ पर आपको ये आइलैंड दिख रहा होगा। इसके अलावा और भी बहुत सारे फीचर्स, जैसे कि आप ये समझिए कि ये ऑस्ट्रेलिया से दूर है थोड़ा सा, यहाँ पर आप देख ही रहे हो। साथ ही साथ मेलानेशिया सब रीजन का पूरा एक कंपोनेंट इसमें आ सकता है, जिसमें और भी बहुत सारे ऐसे आइलैंड्स हैं जिसका नाम है Grande Terre, Loyalty Island, Chesterfield Island, Belep Archipelago, Isle of Pines और छोटे-छोटे दूसरे आइलेट्स। यहाँ पर आइल, आइलेट्स ये सारे जो होते हैं ये छोटे आइलैंड को हम बोलते हैं। जीलैंडिया का पार्ट भी है सेलेडोनिया। इसका सबसे लंबा जो रिवर है ना वो है दाहौत रिवर। न्यू सेलेडोनिया जो है कैलेडोनिया, इसका ओवरसी टेरिटरी स्टार्ट हुआ था 1946 में। 1998 में एक नाउमे अकॉर्ड साइन किया गया था। स्पेशल स्टेटस इसको प्रोवाइड करता है 1999 में। अगला आर्टिकल हमारा सांभर लेक से रिलेटेड है। राजस्थान गवर्नमेंट ने अभी हाल फिलहाल में ये डिसाइड किया है कि भाई 2020 के विंटर सीजन में जब सांभर लेक के पास में माइग्रेटरी बर्ड्स आएंगी तो उनको हम लोग टेम्पररी शेल्टर प्रोवाइड करेंगे और इसी के लिए हम इनका घर बनाना स्टार्ट कर देते हैं।
सांभर लेक की बात करें तो ये India का सबसे बड़ा इनलैंड सलाइन वाटर बॉडी है, जो कि राजस्थान के अंदर जयपुर में है। साथ ही साथ ये लेक जो है ये सभी साइड से अरावली हिल से घिरा हुआ है। ये जयपुर, नागौर और कुछ हिस्सा इसका अजमेर डिस्ट्रिक्ट में भी आता है राजस्थान के। अब आप फिर से ये बोलते हैं कि क्यों पूछा गया, ये क्यों डिटेल बता रहे हैं, अभी ही आया है ऐसा कि दो डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है कि नहीं, मतलब ऐसा स्टेटमेंट आता है यूपीएससी का, तो आप जानते रहो। मतलब ये एक ऐसी इंफॉर्मेशंस होती हैं जो कि हमें याद नहीं करना होता है, हमारे सामने जब आएगा तो हमें याद आ जाएगा अपने आप, क्योंकि हम इसको अभी और बार भी तो रिवाइज करेंगे। फिर ये जो सांभर लेक है इसमें पानी जो है पांच अलग अलग नदियों से आता है। एक है मेड़ता, एक है समाउद, एक है मंथा, एक है रूपनगढ़, एक है खारी और एक है खंडेला। ये तो छह रिवर्स हो गए, मेड़ता, समाउद, मंथा, रूपनगढ़, खारी और खंडेला, छह रिवर्स हैं। यहाँ पर आप छह रिवर कर लेना। सिग्निफिकेंस इसका ये है इस लेक का कि 1990 में इसको रामसार साइट का दर्जा दिया गया और साथ ही साथ यहाँ पर बड़े मात्रा में सॉल्ट प्रोडक्शन होता है और ये एक इम्पॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है। शेल्टर की ज़रूरत क्यों है? आप समझो कि हर साल हज़ारों की तादाद में बहुत सारे बर्ड्स कोल्ड नॉर्दर्न रीजन से सेंट्रल एशिया की तरफ माइग्रेट करते हैं। इसी माइग्रेशन में इनका एक स्टॉपेज है सांभर लेक पे, रुक के आराम करते हैं, खाना पीना खाते हैं, फिर जाते हैं। फिर 2019 में लगभग लगभग 20,000 से भी ज़्यादा बर्ड्स मर गए थे ड्यू टू एवियन बॉट्यूलिज्म। इसी लेक में एवियन बॉट्यूलिज्म एक बीमारी है जो कि न्यूरोमस्कुलर इलनेस देता है। ये एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है क्लॉस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम, इसके कारण होता है। ये बैक्टीरिया बेसिकली मिट्टी में, रिवर्स में, सी वाटर में पाया जाता है, जो कि इंसानों और जानवरों दोनों को अफेक्ट करता है। यहाँ पर इस बैक्टीरिया को बढ़ने के लिए एनारोबिक कंडीशन चाहिए, मतलब ऑक्सीजन नहीं होना चाहिए, ऐसा कंडीशन चाहिए। साथ ही साथ ये एसिडिक कंडीशन में ग्रो नहीं होता, इसीलिए पानी वगैरह के स्थान पर ज़्यादा अच्छे से ग्रो करता है। इसका जो प्रॉब्लम है वो सीधे बर्ड्स के नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है, उनके पैरों को, उनके पंख को पैरालाइज कर देता है। इसीलिए आप इसके बारे में भी जानते रहें, एवियन बॉट्यूलिज्म। अगला आर्टिकल हमारा सितवे पोर्ट से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में India और म्यांमार ने मिलकर सितवे पोर्ट को ऑपरेशनलाइज करने के प्रति काम स्टार्ट कर दिया है। सितवे पोर्ट 2016 से ही India के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। ये एक प्रकार का डीप वाटर पोर्ट है।
यहाँ पर जो म्यांमार के अंदर में ये एक रखाइन स्टेट है, रखाइन स्टेट वही रोहिंग्या मुस्लिम का जो घर है। यहाँ पर रखाइन स्टेट के अंदर में ये सितवे पोर्ट बनाया जा रहा है। एक्चुअल में ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ना, वो India की लुक ईस्ट पॉलिसी है, उसके अंदर में बनाना स्टार्ट किया गया था Kaladan multi modal transit transport project के नाम पे। अब ये जो है फिर यहाँ पर सितवे पोर्ट जो है ना, ये इसका कालादान रिवर के साथ माउथ इसका मिलता है। यहाँ से कुछ दूर तक वाटरवे के जरिए कालादान रिवर पर कुछ भी ट्रांसपोर्टेशन होगा और फिर वहाँ से हाईवेज कनेक्टेड हैं जो कि हमारे मिजोरम में और भी दूसरे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में कनेक्टेड हैं। तो इसीलिए हम लोग डायरेक्ट चिकन नेक कॉरिडोर को थोड़ा सा अवॉइड करते हुए एक दूसरा रास्ता बना रहे हैं जिससे कि हम नॉर्थ ईस्ट के प्रति कनेक्टिविटी को और ज़्यादा इन्हेंस कर सकें सितवे पोर्ट की मदद से। Kaladan multi modal transit project जो है उसका बेसिक एम यही है कि हम India का जो सी पोर्ट है कोलकाता में उसको म्यांमार के सी पोर्ट सितवे से कनेक्ट करें। साथ ही साथ मिजोरम स्टेट है नॉर्थ ईस्ट India में, वहाँ तक एक पलतवा बाई रोड कनेक्शन करना है। आप यहाँ पर इस मैप में देखिए, समझ में आ जाएगा कि ये कोलकाता के इस पोर्ट से ये सितवे पोर्ट तक पहुँचा, ये रिवर है ब्लू कलर का कालादान रिवर, यहाँ तक जाएगा पलटवा तक, और पलटवा से कलटवा, गजब नाम है <laughs> पलटवा से कलटवा तक ये जो जा रहा है, इससे फिर ये इसके बाद यहाँ से बॉर्डर क्रॉस करके मिजोरम में चला जाएगा, एजवाल और इन सब जगह पर ये जा सकता है।
जो हमारा अगला आर्टिकल है वो South Asian flash flood guidance system के बारे में है। हाल ही में आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने South Asian flash flood guidance system को लॉन्च किया, जिसका उद्देश्य ये है कि हम डिजास्टर मैनेजमेंट में थोड़ा बेहतर कंट्रीब्यूट कर सकें और टाइमली प्लान बना सकें और फ्लडिंग की जो एक्चुअल इवेंट है उसके बारे में पहले से जानकारी इकट्ठा कर सकें। फ्लैश फ्लड क्या होता है सबसे पहले तो ये समझ लेते हैं। देखिए, जो फ्लैश फ्लड होता है वो अचानक से आने वाला फ्लड होता है, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, अचानक से फ्लड आ जाता है। अभी अचानक से फ्लड आता कैसे है? Sudden surge of water level, अचानक से जो पानी का लेवल है वो ऊपर उठ जाता है क्योंकि बारिश बहुत तेजी से होने लग जाती है। देखिए, जो हमने केदारनाथ में देखा था, जो फ्लड आया था, that was also a kind of flash flood. Mumbai में अक्सर फ्लैश फ्लड आते हैं, बहुत तेजी से पानी बरसेगा और अचानक से बाढ़ जैसी स्थिति क्रिएट हो जाएगी। ये जो फ्लैश फ्लड्स होते हैं ये हाईली लोकलाइज्ड इवेंट होते हैं और बहुत ही कम समय के लिए होते हैं। एक तो फ्लड आता है जो 10 दिन, 20 दिन, 30 दिन तक फैला रहता है, बहुत बड़ा एरिया कवर होता है। बिहार में फ्लड आता है, पूरा बिहार का एक बहुत बड़ा हिस्सा कवर हो जाता है, तो वो तो लार्ज स्केल फ्लड होते हैं। फ्लैश फ्लड्स अचानक से आते हैं, कुछ समय बाद वो खत्म भी हो जाते हैं। बारिश जब शुरू होती है और फ्लड का जो हाई पीक है उसे अवेल करने में फ्लैश फ्लड्स में महज 6 घंटे का समय लगता है और इसीलिए इसमें नुकसान बहुत ज़्यादा होता है। प्रिडिक्शन करना भी मुश्किल होता है क्योंकि ये अचानक से आ जाते हैं। जो फ्लड की सिचुएशन होती है वो ड्रेनेज सिस्टम के चोक होने की वजह से और भी ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। फ्रिक्वेंट और एक्सट्रीम रेनफॉल क्लाइमेट चेंज की वजह से अब बढ़ ही गए हैं, तो प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ गई है। अब South Asian flash flood guidance system इसमें हेल्प कैसे करेगा?
US based hydrologic research centre है एक, WMO world meteorological organisation और साउथ एशियन कंट्रीज ने रिक्वेस्ट करी कि हमें एक ऐसा मैकेनिज्म चाहिए जिसकी मदद से हम फ्लैश फ्लड को भी पहले वार्न कर सकें, इसके बारे में तैयारी कर सकें। इसी उद्देश्य से US based hydrologic research centre ने South Asian flash flood guidance system को डेवलप किया। वार्निंग मैकेनिज्म में होगा ये कि अगर फ्लैश फ्लड आने वाला है तो हम कुछ समय पहले ही जानकारी दे पाएंगे, जो थ्रेट है उसका, उसके लिए हम छः घंटे पहले वार्निंग दे पाएंगे। अगर रिस्क ज़्यादा हो गया, मतलब पोटेंशियल बढ़ गया है खतरे का, 24 घंटे पहले इसकी हम एडवांस में जानकारी दे पाएंगे इस मैकेनिज्म के जरिए, और 12 घंटे पहले वाटरशेड लेवल के बारे में भी हमें लेवल के बारे में भी हमें जानकारी मिल जाएगी। India जो है इस वार्निंग सिस्टम को लीड करेगा, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल और India खुद के लिए भी, मतलब पांच कंट्रीज के लिए भी जो हाइड्रोलॉजिकल और मेट्रोलॉजिकल डेटा है वो इन देशों के साथ India शेयर करेगा। India का जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, एनडीएमए है, और सेंट्रल वाटर कमीशन है, उन्होंने मदद की है या इस सिस्टम के डेवलपमेंट में अपनी पार्टनरशिप को इंश्योर किया है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो Srisailam hydro electric power plant के बारे में है। इसमें अगस्त 2020 में मैसिव फायर एक्सीडेंट की वजह से इसे बंद कर दिया गया था। It is in Andhra Pradesh. अब इसे वापस से रीस्टार्ट कर दिया गया है, that's why it was in news. Location Srisailam hydro electric power plant की जो है वो कृष्णा नदी के किनारे है, कुरनूल और जो महबूब नगर डिस्ट्रिक्ट है आंध्र प्रदेश के, वहां पर। इसे 1980 में कंस्ट्रक्ट किया गया था, उसी समय ये स्टार्ट भी हुआ था। श्रीशैलम एक ग्रेविटी और मैशनरी टाइप डैम है। मैशनरी टाइप डैम होने का मतलब यह है कि इसे ब्रिक और स्टोन से बनाया जाता है, जिसमें मोटार की मदद भी ली जाती है। ग्रेविटी डैम का मतलब ये होता है कि ये जो डैम होता है वो अपने मटेरियल की ग्रेविटी की वजह से पानी को होल्ड करता है, किसी एडिशनल सपोर्ट की मदद से नहीं। इसका फायदा ये होता है कि अगर कोई स्ट्रॉन्ग अर्थक्वेक भी आ जाए तो चूंकि ये अपने खुद के मटेरियल की ग्रेविटी से पानी को होल्ड करके रखता है तो इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। ग्रेविटी डैम के कुछ बहुत ही प्राइम एग्जाम्पल्स हैं Tungabhadra dam, Sardar Sarovar dam, Bhakra dam, Hirakud dam. ये कुछ ग्रेविटी डैम्स हैं जो India में लोकेटेड हैं।
जो अगला आर्टिकल है वो टाइफून मोलावे के बारे में है जो वियतनाम में आया। हाल ही में टाइफून मोलावे ने सेंट्रल वियतनाम को प्रभावित किया। वहां पर कई सारी लैंडस्लाइड्स देखने को मिली जिसमें कई सारे गांव प्रभावित हुए, कस्बे प्रभावित हुए और वो लैंडस्लाइड्स की चपेट में आ गए। साइक्लोन के बारे में बात करें तो टाइफून एक प्रकार का ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है जो कि साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साउथ का जो इलाका है, ट्रॉपिक ऑफ जो हमारी कैंसर और कैप्रिकॉन लाइन है उसके बीच के रीजन में ये साइक्लोन हमें देखने को मिलते हैं। इनके नाम अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग बताए जाते हैं। जैसे टाइफून इन्हें नॉर्थ वेस्ट पैसिफिक ओशन में कहा जाता है। अगर आप नॉर्थ अटलांटिक ओशन में जाएंगे तो इन्हीं को हरिकेन कह दिया जाता है। नॉर्थ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के रीजन में इन्हें नाम दिया जाता है विली विलीज, जबकि इंडियन ओशन रीजन में इन्हें सिंपली ट्रॉपिकल साइक्लोन ही कहा जाता है। वियतनाम की लोकेशन अगर आप देखना चाहते हैं तो you can see ये वियतनाम है ये पूरी लोकेशन वियतनाम की यहाँ पर है। ट्रॉपिकल साइक्लोन देखिए जेनरिक टर्म है, मेट्रोलॉजिस्ट जो डिस्क्राइब करते हैं, ये रोटेटिंग एक स्टॉर्म होता है जो थंडरस्टॉर्म और बहुत तेज रेनफॉल के साथ आता है। जो विंड स्पीड होती है वो समटाइम्स 130 किलोमीटर पर आवर की होती है, काफी ज्यादा डिस्ट्रक्टिव भी होते हैं। ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में काउंटर क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं, जबकि सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं। तो ये बातें हमने टाइफून मुलावे के बारे में देखी।
अगला आर्टिकल हमारा जॉम्बी फायर से रिलेटेड है। जॉम्बी फायर्स जो है वो आर्कटिक रीजन में आजकल थोड़े ज़्यादा फ्रीक्वेंट होते जा रहे हैं। नॉर्मल जो फ्रोजन टुंड्रा है, मतलब कि फ्रोजन टुंड्रा मतलब कि जो टुंड्रा रीजन है, टुंड्रा रीजन किसको बोलते हैं? आर्कटिक सर्किल के ऊपर वाले हिस्से को। तो आर्कटिक सर्किल का ऊपर वाला हिस्सा है जो अभी तक फ्रोजन था, वहाँ पर फायर्स देखना और ज़्यादा फ्रीक्वेंट होता जा रहा है। जॉम्बी फायर्स एक्चुअल में होते क्या हैं? जैसे कि हम लोग हमेशा जब ठंड में आग जलाते हैं तो हम लोग बोलते हैं ना कि आग पहले अंदर अंदर सुलगता है, उसमें से केवल फ्यूम्स या धुएं निकलते हैं, आग की लपटें नहीं निकलती हैं। तो आप ऐसा ही समझो कि पिछले सीज़न का जो भी ग्रोइंग सीज़न रहा होगा उसमें फायर्स होते हैं जो कि सुलगते हैं, स्मोल्डर करते हैं, ठीक है, ग्राउंड के अंदर होते हैं। वो इसलिए भी होते हैं क्योंकि वहाँ पर कार्बन रिच पीट होता है, वहाँ पर कार्बन कंटेंट मतलब कार्बन का खान होता है, कोयले का खान आप बोल सकते हो, तो उसमें वो धीरे धीरे सुलगते रहते हैं। थोड़ा भी टेम्परेचर गर्म होता है ना तो वो तुरंत के तुरंत रीइग्नाइट हो जाते हैं, आग वापस से पकड़ लेते हैं। और इसके चलते इनको हम लोग होल्ड ओवर फायर्स भी बोलते हैं। इनका बेसिक कंसर्न यही है कि ऐसे फायर्स आर्कटिक रीजन में जब स्प्रेड करते हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत तो ये है कि आर्कटिक रीजन हमारे लिए कार्बन सिंक की तरीके से काम करता है, है ना, लेकिन अब वो इसके चलते कार्बन सोर्स बनता जा रहा है। तो ये हमारे ग्लोबल वार्मिंग के लिए एक बहुत ही ट्रबल सिचुएशन है। साथ ही साथ जो पहले फायर रेसिस्टेंट एरिया हुआ करता था वहाँ पर भी आग पकड़ने लगा है, तो अपने आप में एक वरीइंग फिनोमेना है ये हमारे लिए। और जो आर्कटिक सर्किल का नॉर्थ वाला रीजन मतलब जो टुंड्रा रीजन था वो धीरे धीरे सूखता जा रहा है, जिससे कि वहाँ का जो भी वेजिटेशन है जैसे कि मॉस, ग्रास या फिर छोटे श्रब्स घास फूस वाले हैं, वहाँ पर भी आग आसानी से पकड़ लेता है। तो इसीलिए ये सब एक चिंताजनक बात है। आप देख सकते हैं ये जो आर्कटिक सर्कल आपको दिख रहा है इसके अंदर वाला रीजन ये हमारा टुंड्रा रीजन है।